इस naan को देखिए, अगर आप सोच रहे हैं कि मैदे से बनाई है तो बिल्कुल नहीं। ये वाली naan मैंने बनाई है गेहूँ के आटे से और एकदम सॉफ्ट हमारी naan बनी है। अगर आप इसे दो घंटे भी रखेंगे ना तो भी इतनी ही सॉफ्ट रहेंगी। अगर घर में कोई मेहमान आ रहे हैं और आप बनाएंगे ना तो मेहमान आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे, क्योंकि गेहूं के आटे से बनाई है, हेल्दी तो है ही, साथ में ही बहुत ही अच्छी बनी है। तो हमें क्या करना है, दो कप यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा ले लिया है, नमक डाल देंगे और साथ ही में वन फोर्थ टीस्पून यहाँ पे बेकिंग सोडा ले लिया है और तीन चम्मच दही ले लिया है। दही यहाँ पे मैंने घर का ही लिया है, थोड़ा सा खट्टा वाला है और एक चम्मच तेल डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो जब भी हम naan के लिए आटा तैयार करेंगे ना, तब हमें पहले पानी नहीं डालना है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। बिकॉज़ हमने यहाँ पे दही लिया है तो दही से है हमारा आटा आधा है वो अच्छे से बाइंड हो जाएगा और थोड़ा से पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम एक डो तैयार कर लेंगे। तो डो हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है। तो यहाँ पे डो तैयार हो चुका है। एक चम्मच ऑयल ले लेंगे और वापस अच्छे से हम इसे मसल लेंगे। हमें यहाँ पे सॉफ्ट डो इसलिए नहीं तैयार करना है क्योंकि हम इसे करीबन 30 मिनट के लिए रेस्ट करने रखने वाले हैं। तो जितना हमारा डो ज़्यादा रेस्ट होगा उतना ही वो सॉफ्ट होता जाएगा। तो 30 मिनट हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 30 मिनट के बाद हमारा डो परफेक्ट बन गया है naan के लिए। अब मैं क्या करती हूँ, इसमें से छोटे-छोटे बॉल्स तैयार कर लेती हूँ। तो जिस साइज़ की आपको naan बनानी है ना, आप उस साइज़ के यहाँ पे बॉल्स तैयार कर सकते हैं। अब ले लेंगे हम एक चकला और बेलन, और मैंने यहाँ पे एक छोटी सी पूरी तैयार कर ली है। तो इस तरह की हमें पहले पूरी तैयार कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी लगा रही हूँ। तो नॉर्मली हम जो स्टफिंग तैयार करते हैं ना और उसमें जो स्टफिंग डालते हैं, बस इस तरह हमें यहाँ पे घी की स्टफिंग तैयार कर लेनी है और अच्छे से चारों ओर से पैक कर लेना है। घी लगाने से क्या होगा, एक तो हमारा जो naan है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और साथ ही में अच्छी तरह से हमारी naan फूलेगी। जो दो घंटे या तीन घंटे भी आप इसे रखेंगे ना तो वैसी ही सॉफ्ट रहेगी जैसे आपने अभी बनाई है। सूखा आटा ले लेंगे और अच्छे से हम इसकी एक naan तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे है ना ओवल शेप में naan तैयार की है। आप चाहें ना तो राउंड भी naan तैयार कर सकते हैं, अपने हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं। तो छोटी साइज़ की naan मैंने तैयार की है, बन गई है। अब ऊपर से थोड़ा सा हम धनिया डाल देंगे और थोड़ा सा तिल डाल देंगे।
तिल और धनिया डालने से ना इसका गेटअप बहुत अच्छा आएगा और एक बेलन लगा लेंगे ताकि क्या होगा कि धनिया और तिल अच्छे से चिपक जाए। मैंने यहाँ पे एक तवा गरम करने के लिए रख लिया है। तो जब भी naan बनाए तब नॉनस्टिक का तवा आप बिल्कुल मत यूज़ कीजिए। अब एक साइड वो अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं कि ऊपर बबल्स भी आने लगे हैं। साइड को चेंज कर देना है और एक चम्मच मैंने ऑयल ले लिया है, ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद दोनों साइड मैंने अच्छे से इसे पका लिया है। तो हमारी naan है बहुत अच्छे से फूली है और एकदम सॉफ्ट बनी है। मीडियम गैस की फ्लेम पे ही हमें इसे कुक करना है और दूसरी naan भी हम इसी तरह ही पका लेंगे। आप देखिए हमारी naan है वो बहुत अच्छे से फूल कर तैयार हुई है। हमने जो घी की स्टफिंग की थी ना, उसी की वजह से हमारी naan ऐसी बनी है। तो आपको naan की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलना। आपकी लाइक और कमेंट से मुझे नए वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना।